नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम संजय है और आज हम कक्षा बारह के रसायन विज्ञान का अध्याय सात, जो कि है अल्कोहल, फिनॉल एवं ईथर, part 4 के विषय में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो इस प्रकार हैं: अल्कोहलों और फिनॉलों का विरचन। तो अल्कोहलों का विरचन में अब हम अध्ययन करेंगे कार्बोनिल यौगिकों से अल्कोहलों का विरचन। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कार्बोनिल यौगिक क्या होते हैं। वे यौगिक जिनमें कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन समूह पाया जाता है वे कार्बोनिल यौगिक कहलाते हैं। उदाहरण के लिए एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक अम्ल एवं अन्य कार्बोनिल यौगिकों के उदाहरण हैं। तो कार्बोनिल यौगिकों में सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे एल्डिहाइड व कीटोन के अपचयन द्वारा अल्कोहलों का विरचन। एल्डिहाइड एवं कीटोन उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन के योजन द्वारा संगत अल्कोहलों में अपचयित हो जाते हैं। सामान्यतः सूक्ष्म विभाजित धातु जैसे प्लेटिनम, पैलेडियम या निकिल उत्प्रेरक का कार्य करती है। ये एल्डिहाइड और कीटोनों की सोडियम बोरोहाइड्राइड यानी कि NaBH4 अथवा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड यानी कि LiAlH4 के साथ अभिक्रिया द्वारा भी बनाई जा सकती है। एल्डिहाइड प्राथमिक अल्कोहल देते हैं जबकि कीटोन द्वितीयक अल्कोहल देते हैं। यानी कि अगर हम एल्डिहाइड की अभिक्रिया H2 के साथ उत्प्रेरक की उपस्थिति में या NaBH4 के साथ कराते हैं तो हमें प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होता है, और यदि हम कीटोन की अभिक्रिया H2 के साथ उत्प्रेरक की उपस्थिति में या NaBH4 के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो हमें द्वितीयक अल्कोहल प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट है कार्बोक्सिलिक अम्लों तथा एस्टरों के अपचयन द्वारा। कार्बोक्सिलिक अम्ल लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जैसे प्रबल अपचायक द्वारा अपचयित हो जाते हैं और प्राथमिक अल्कोहल की उत्तम लब्धि देते हैं। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल का अपचयन LiAlH4 के साथ कराने पर और फिर इसका अभिक्रिया H2O के साथ कराने पर हमें प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त हो जाते हैं।
LiAlH4 एक महँगा अभिकर्मक है, अतः इसका प्रयोग केवल विशेष रसायनों को बनाने के लिए किया जाता है। औद्योगिक स्तर पर कार्बोक्सिलिक अम्लों का अल्कोहलों में अपचयन करने के लिए उन्हें एस्टर में परिवर्तित कर लिया जाता है। तत्पश्चात उत्प्रेरक की उपस्थिति में एस्टर को हाइड्रोजन द्वारा अपचयित कर लिया जाता है। अब क्योंकि LiAlH4 एक महँगा अभिकर्मक है और यदि हमें औद्योगिक स्तर पर कार्बोक्सिलिक अम्लों से अल्कोहल को प्राप्त करना है तो सबसे पहले कार्बोक्सिलिक अम्लों को एस्टर में परिवर्तित किया जाता है और एस्टर को फिर पुनः अल्कोहल में अपचयित करके प्राप्त किया जाता है। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया यदि हम अल्कोहल से कर दें तो हमें एस्टर प्राप्त हो जाता है और एस्टर का अगर हम हाइड्रोजन के साथ उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिक्रिया कराएँ तो हमें अल्कोहल प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट है ग्रिन्योर अभिकर्मकों से अल्कोहलों का विरचन। तो आर एम जी एक्स को कहा जाता है ग्रिन्योर अभिकर्मक। ग्रिन्योर अभिकर्मकों की एल्डिहाइड और कीटोन के साथ अभिक्रिया कराने पर अल्कोहल प्राप्त होती है। अभिक्रिया के प्रथम चरण में कार्बोनिल समूह पर ग्रिन्योर अभिकर्मक का नाभिक रागी संयोजन योगोत्पाद बनता है। योगोत्पाद के जल अपघटन से अल्कोहल प्राप्त होती है। तो जो कार्बोनिल समूह है, तो कार्बोनिल समूह में जो ऑक्सीजन परमाणु है वो कार्बन और ऑक्सीजन के साझे के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेती है। इस कारण ऑक्सीजन पर आंशिक ऋणावेश और कार्बन पर आंशिक धनावेश आ जाता है और ठीक इसी प्रकार आर एम जी एक्स में जो आर यानी कि एल्किल ग्रुप होता है वो मैग्नीशियम के साझे के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेता है, तो आर पर यहाँ पर आंशिक ऋणावेश और एम जी पर आंशिक धनावेश उत्पन्न हो जाता है। अब एम जी पर क्योंकि आंशिक धनावेश है और ऑक्सीजन पर यहाँ पर आंशिक ऋणावेश है, तो ये आपस में मिलकर ओ एम जी एक्स बना लेते हैं और एल्किल समूह जो कि आंशिक ऋणावेश है वो आंशिक धनावेश वाले कार्बन परमाणु पर चले जाता है और योगोत्पाद बना लेता है। अब जो योगोत्पाद है इसकी अभिक्रिया हम H2 यानी कि H positive और OH नेगेटिव के साथ करा देंगे, तो जो OH नेगेटिव है इसके साथ यहाँ पर H positive चल जाएगा और हमें अल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। दूसरी ओर MgX के साथ यहाँ पर पॉजिटिव Mg है, इसके साथ OH नेगेटिव आएगा तो ये MgOHX बना लेगा।
विभिन्न एल्डिहाइडों एवं कीटोनों की समग्र अभिक्रियाएँ निम्नलिखित है। यदि हम मेथेनल यानी कि एल्डिहाइड समूह का प्रथम सदस्य की अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक यानी कि आर एम जी एक्स के साथ कराएँ, क्योंकि यहाँ पर जो आर एम जी एक्स है, यहाँ पर एम जी एक्स जो है वो ओ के साथ ऐड हो जाएगा और जो आर है वो सी एच टू के साथ यहाँ पे लिंक होकर R C H two O M G X बना लेगा। इसकी अभिक्रिया एच टू यानी कि एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव से करने पर एच पॉजिटिव ऑक्सीजन के साथ जाकर यहाँ पर प्राथमिक अल्कोहल बना लेगा, जबकि ओ एच नेगेटिव एम जी के साथ जाने पर M G O H X यहाँ पर बना लेगा, यानी कि यहाँ पर प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त हो जाएगी यदि हम मेथेनल को लेते हैं। यदि हम मेथेनल के अलावा समूह का अन्य एल्डिहाइड लेते हैं और उसकी अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ कराते हैं तो हमें द्वितीयक अल्कोहल प्राप्त होता है। और ठीक इसी प्रकार यदि हम कीटोन की अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ कराते हैं तो हमें यहाँ पर तृतीयक अल्कोहल प्राप्त होता है। इस प्रकार हम ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से वन डिग्री, टू डिग्री एवं थ्री डिग्री अल्कोहलों को प्राप्त कर सकते हैं। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की मेथेनल द्वारा अभिक्रिया से प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होती है, अन्य एल्डिहाइड द्वितीयक अल्कोहल तथा कीटोन तृतीयक अल्कोहल देते हैं। अब हम एनसीईआरटी का उदाहरण 7.2 देख लेते हैं। निम्नलिखित अभिक्रियाओं के संभव उत्पादों की संरचनाएँ तथा उनके आईयूपीएसी नाम दीजिए, जिनमें पहला है ब्यूटेनिल का उत्प्रेरकीय अपचयन। अब क्योंकि यहाँ पर जो एल्डिहाइड है वो ब्यूटेनल है, इसका अगर हम उत्प्रेरकीय अपचयन करेंगे तो हमें इतने ही कार्बन वाला अल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। और इसका आईयूपीएसी नाम लिखने के लिए जो लंबी श्रृंखला है, यहाँ पर OH जिस कार्बन पे जुड़ा है वहाँ से हम यहाँ पर क्रमांकन स्टार्ट कर देंगे और इसका आईयूपीएसी नाम हो जाएगा ब्यूटेन और वन पे OH समूह है तो ब्यूटेन वन ऑल। नेक्स्ट है तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में प्रोपीन का जलयोजन। अब प्रोपीन जो है वो असमान एल्कीन होती है और इसकी अभिक्रिया जल यानी कि HOH के साथ कराने पर ये अभिक्रिया मार्कोनिकॉफ नियमानुसार होती है और HOH का H उस कार्बन डबल बॉन्ड के उस कार्बन पर जाता है जहाँ पहले से अधिक हाइड्रोजन होते हैं। तो इस प्रकार हमें C H three, C H, C H three और सी एच पे यहाँ पर OH प्राप्त होती है। और यहाँ पर इस प्रकार श्रृंखला का निर्माण करेंगे तो दूसरे पे दूसरे कार्बन पे OH समूह है तो इस प्रकार इसका नाम प्रोपेन टू ऑल हो जाएगा।
नेक्स्ट है प्रोपेनोन की मैथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ अभिक्रिया, तत्पश्चात जल अपघटन। अब क्योंकि हम कीटोन की आर एम जी एक्स यानी कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करा रहे हैं और प्रोपेनॉन यहाँ पे तीन कार्बन होते हैं, तो इस प्रकार हमें यहाँ पर तीन डिग्री अल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। और यहाँ पर ऊर्ध्वाधर श्रृंखला का निर्माण हो रहा है और दूसरे कार्बन पर ही सी एच थ्री और दूसरे कार्बन पर भी ओ एच समूह प्राप्त हो रहे हैं, तो इसका आईयूपीएसी नाम हो जाएगा two methyl propane two ol. अब हम अध्ययन करेंगे फिनॉलों का विरचन का। फिनॉल, जिसे कार्बोलिक अम्ल भी कहते हैं, का औद्योगिक उत्पादन संश्लेषण द्वारा किया जाता है। प्रयोगशाला में फिनॉल को बेंजीन के व्युत्पन्नों से निम्नलिखित में से किसी भी विधि से प्राप्त किया जा सकता है। तो जो ये विधियाँ हैं, ये फिनॉलों का विरचन की प्रयोगशाला विधियाँ हैं, जिनमें से पहली है हेलो एरिनो से। तो क्लोरोबेंजीन को NaOH के साथ सिक्स टू थ्री केल्विन यानी कि छह सौ तेईस, छह सौ तेईस केल्विन ताप पर एवं 320 वायुमंडलीय दाब पर संगलित किया जाता है। तो इस प्रकार सोडियम फिनॉक्साइड का अम्लन करने पर फिनॉल प्राप्त होती है। यदि हम क्लोरोबेंजीन की अभिक्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ 623 केल्विन और 300 एटीएम दाब पर करें तो सर्वप्रथम सोडियम फिनॉक्साइड प्राप्त होता है। अब सोडियम फिनॉक्साइड की अभिक्रिया HCl के साथ करने पर NaCl के साथ NaCl बना देगा और H oxygen के साथ मिलकर यहाँ पर OH यानी कि यहाँ पर हमें फिनॉल प्राप्त हो जाएगी। नेक्स्ट है बेंजीन सल्फोनिक अम्ल से। बेंजीन का ओलियम द्वारा सल्फोनेशन किया जाता है तथा इससे प्राप्त सल्फोनिक अम्ल को गलित सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करके सोडियम फिनॉक्साइड में परिवर्तित कर लिया जाता है। सोडियम लवण के अम्लन से फिनॉल प्राप्त हो जाती है। तो सर्वप्रथम हम बेंजीन की अभिक्रिया ओलियम यानी कि H2S2O7 के साथ कराते हैं तो हमें सबसे पहले सल्फोनिक अम्ल जो है वो प्राप्त हो जाता है। और सल्फोनिक अम्ल की अभिक्रिया यदि हम NaOH के साथ और H positive की उपस्थिति में करा दें तो हमें यहाँ पर यहाँ पर फिनॉल प्राप्त हो जाती है।
नेक्स्ट है डाई एजोनियम लवणों से। प्राथमिक एरोमेटिक एमीन की 273 से 278 केल्विन ताप पर नाइट्रस अम्ल यानी कि NaNO2 plus HCl के साथ अभिक्रिया द्वारा डाइएजोनियम लवण बनते हैं। डाइएजोनियम लवण जल के साथ गर्म करने पर अथवा तनु अम्लों के साथ क्रिया करने पर जल अपघटित हो जाते हैं और फिनॉल देते हैं। तो यदि हम एनिलीन के अभिक्रिया NaNO2 यानी कि NaNO2 plus HCl के साथ कर दें तो हमें बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड प्राप्त हो जाता है और इसकी H2 के साथ गर्म करने पर हमें यहाँ पर फिनॉल, नाइट्रोजन और HCl प्राप्त हो जाता है। और नेक्स्ट है क्यूमीन से। फिनॉल का उत्पादन हाइड्रोकार्बन क्यूमीन से किया जाता है। क्यूमीन जो कि होता है आइसोप्रोपिल बेंजीन को वायु की उपस्थिति में क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड में ऑक्सीकृत कर लिया जाता है। तनु अम्ल के साथ क्रिया द्वारा इसे फिनॉल तथा एसीटोन में परिवर्तित कर लिया जाता है। इस विधि से उत्पादन में इस अभिक्रिया का उपोत्पाद एसीटोन भी अधिक मात्रा में प्राप्त होता है। तो सबसे पहले क्यूमीन का ऑक्सीकरण करने पर हमें यहाँ पर क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड प्राप्त हो जाता है और इसकी अभिक्रिया एसिड की प्रेजेंस में H2 के साथ कराने पर हमें फिनॉल और साथ ही में यहाँ पर कीटोन प्राप्त हो जाता है। और इस कीटोन का नाम यहाँ पर है एसीटोन, जो कि है C S three C O C S three. तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अल्कोहलों एवं फिनॉलों के भौतिक गुणधर्म एवं अल्कोहलों एवं फिनॉलों की रासायनिक अभिक्रियाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।